Hello friends, SAFAL BUSINESS MASTERY के पार्ट टू में हम बात करने वाले हैं एंटरप्रेन्योर्स राइट्स के लिए कि हम बिजनेसमैन क्यों बने। हमारे पास चॉइस था कि हम जॉब भी कर सकते थे और कुछ लोग जॉब से बिजनेस में आ गए, तो क्या रीज़न है कि हम बिजनेस में आए, राइट? कौन सी चीज़ है जो हमें बिजनेस में लेके आई? तो पहला रीज़न, बहुत सारे अलग अलग रीजंस हैं और मैं अक्सर सेमिनार पूछता हूँ, बहुत हम डिस्कस करते हैं एक पूरा एक पार्ट सेशन में, लेकिन मैं आपको कुछ आज तीन रीज़न शेयर कर रहा हूँ। पहला रीज़न जो था हम बिजनेस में आए वो था हमारा डी स्ट्रेस। हमारे को स्ट्रेस नहीं चाहिए था, अत्ता माजी सटकली सटकना नहीं चाहिए, तो मैं इसलिए स्ट्रेस नहीं चाहिए मुझे, स्ट्रेस फ्री जीना है, इसलिए मैं बिजनेस ओनर बना। क्योंकि अगर मैं जॉब करता हूं तो मेरा बॉस कभी कुछ करवाता है, कभी कुछ करवाता है, कभी कुछ करवाता है, कभी कुछ करवाता है। मुझे सिर्फ एक ही चीज़ करके काम पैसा बनाना है। मुझे बात करना पसंद है तो मुझे बात करना बात करके पैसा बनाऊंगा, या मुझे कंटेंट लिखने में मज़ा आता है तो कंटेंट करूंगा, या मुझे डिज़ाइन बनाने में मज़ा आता है तो मैं डिज़ाइन पे काम करूंगा, राइट? तो मैं एक ही काम करके पैसा बनाऊंगा, बाकी सारी चीज़ों के लिए मेरे पास टीम होगी, टीम को इन्वॉल्व करूंगा और उनके थ्रू मैं काम करूंगा, इसलिए मैं आया था, मुझे स्ट्रेस नहीं चाहिए था। सेकंड जो रीज़न मैं देखता हूँ, अगर मैं वही देखूँ अगर मैं, तो हर छः महीने में अप्रेजल के टाइम पे तलवार लटकती, तो मुझे वो प्रेशर नहीं चाहिए था, टेंशन फ्री लाइफ चाहिए था मुझे, इसलिए मैं बिजनेस में आया हूँ। लेकिन क्या आज ऐसा हो पा रहा है, वो राइट्स हम जी पा रहे हैं? आज अगर हम देखें तो दुनिया का सबसे ज़्यादा स्ट्रेस अगर हम देखें उस जॉब वाले से मुझे स्ट्रेस है। मैं आज, मुझे sales करना पसंद था तो मैंने सेल कर दिया, माल मैंने बेच दिया, लेकिन अब जो कस्टमर सर्विस है या डिलीवरी जो है, डिलीवरी में प्रॉब्लम आ रही है, राइट? तो वहाँ से चढ़ाई कर रहे, उसने कर दिया, बोला माल अभी तक पहुंचा नहीं, क्यों नहीं पहुंचा? तो मैं उसको पूछता हूँ मेरे बंदे को, बोलता है सर मैं शादी में हूँ, मेरे को अभी पता नहीं, मेरा फ़ोन लगेगा नहीं। फिर मैं चेक करता हूँ, मालूम पड़ा मेरे टेम्पो को पकड़ लिया, फिर मैं वहाँ बात करता हूँ आरटीओ वगैरह में। ये सारा प्रेशर मैंने लेके रखा हुआ है दुनिया भर का। आज कस्टमर सर्विस देना पड़ रहा है, मुझे बेचना पड़ रहा है, मुझे माल पे काम करना पड़ रहा है, क्वालिटी पे काम करना पड़ रहा है। मैंने सोचा था मैं एक काम करूंगा, लेकिन टीम होके भी टीम कैपेबल नहीं है, हर चीज़ में मेरा इन्वॉल्वमेंट है। तो आज जो मेरा स्ट्रेस है वो शायद जॉब से भी कहीं ज़्यादा है अगर देखा जाए तो। तो ये मेरा राइट है, ये मुझे मिलना चाहिए, लेकिन क्या मुझे मिल पा रहा है? नहीं मिल पा रहा है। सेकेंड जो रीज़न अगर हम देखेंगे वो आता है टाइम फ्रीडम। मैं बिजनेस में आया, मुझे टाइम फ्रीडम चाहिए था, मुझे वक्त की आज़ादी चाहिए थी। मुझे सुबह नौ से लेके शाम के रात के नौ बजे तक मरना नहीं था, मुझे वो धक्के ट्रेन के नहीं खाना थे, मुझे टाइम फ्रीडम चाहिए था। मंडे टू सैटरडे या मंडे टू फ्राइडे मुझे बंधुआ मजदूर की तरह काम नहीं करना था। हफ्ते में सिर्फ तीन दिन ऑफिस जाना था, मेरे टाइम से ऑफिस जाना था मुझे। क्या ऐसा हो पा रहा है? आज मैं देख रहा हूं, मैं सोच के आया था टाइम फ्रीडम मुझे मिलेगा, लेकिन मैं देख रहा हूं मेरे जो जॉब दोस्त जो जॉब पे चले गए पढ़ाई के बाद, आज उनको वीकेंड में छुट्टी मिलती है, वो मेरे साथ प्लान बना रहे हैं कि सलमान चल घूमने जाएंगे, घूमने जाएंगे, और वो प्लान बनाते हैं और मैं, मेरी वजह से वो सारे प्लान फेल हो जाते हैं, क्योंकि मुझे संडे को भी फुर्सत नहीं मिलती है। मैं आज सबसे पहले ऑफिस में जाता हूं और सबसे लास्ट में निकलता हूं। मैं सबसे दुकान जाके खोलता हूं, मैं शटर खोलता हूं, मैं जाके, मेरे बाद में मेरे एम्प्लॉयज आते हैं और एक एक करके सब मेरे बाद चले जाते हैं, और मैं टुकुर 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 करके देखते रहता हूँ, सब एक एक करके चले जाते हैं। बोलता है अरे थोड़ी तो इज्जत रखो यार।
एटलीस्ट मेरे साथ में निकलना, राइट। तो हो क्या रहा है, आज मेरे को टाइम फ्रीडम नहीं मिल पा रही है, ना तो मैं अपनी हेल्थ को टाइम दे पा रहा हूँ, ना परिवार को दे पा रहा हूँ, ना बच्चों को, ना फ्रेंड्स के लिए टाइम स्पेंड कर पा रहा हूँ। और प्लान बना बनते हैं, बिगड़ हमेशा कैंसिल होते हैं। और फिर मैं देखता हूँ कुछ टाइम के बाद इंस्टाग्राम पे पोस्ट पड़ा हुआ है या फेसबुक पे पड़ा हुआ है कि वो लोग सेंटोसा आइलैंड में एंजॉय कर रहे हैं, सारे लोग निकल गए, प्लान बना रहे थे। फिर मैं बोलता हूँ यार इस बार तो मेरे को बताया भी नहीं उन लोगों ने। तो मेरा हक है, टाइम फ्रीडम मुझे मिलना चाहिए, और नहीं मिल रहा है तो मुझे मिलना चाहिए, और उस पर मुझे हक है। अगर नहीं मिल नहीं कर पा रहा हूँ मैं ये सारी चीज़ें, तो धंधा बंद करके नौकरी में चले जाओ। इस तरह की लाइफ जी के मतलब नहीं है, राइट। नेक्स्ट रीजन जो आता है, जो हम देखते हैं, वो आता है फाइनेंशियल फ्रीडम। हम बिजनेस में इसलिए आए थे कि हमें बहुत सारा वेल्थ, बहुत सारा पैसा बनाना था। हमने सोचा था हम जिस चीज़ पे उंगली रखेंगे वो चीज़ हमारे घर में आएगी, लेकिन आज ऐसा हो नहीं रहा है। आज दुनिया को लग रहा है कि हम बहुत पैसा बना रहे हैं, लेकिन हमारा बैंक स्टेटमेंट कुछ और ही बोल रहा है। आज लोग बोलते हैं क्या मजाक कर रहे थे, तो धंधा कर रहा है, तुम लोगों को पैसे की क्या कमी है, तुम्हारा तो बढ़िया है यार, एक झटके में तुम्हारा आ जाता है, राइट। हमको पता है हमारी क्या बैंड बजी हुई है, राइट। हम सबको बांट देते हैं, फिर भी हमारे पास नहीं बचता है। कभी कभी किसी टाइम पे थोड़ा जल्द अच्छा महीना जाता है तो हम बोलते हैं यार इस महीना अच्छा गया है, एटलीस्ट लोगों की टाइम पे पगार तो दे पाएंगे और थोड़ा बहुत ले जा ले पाएंगे, राइट। सबको देने का तो कभी बचता है, कभी नहीं बचता है। तो ये हमारा हक है कि हमें वेल्थ जनरेट करने का। फिर हम क्या करते हैं, अपने को कवर करने के लिए बोलते हैं यार सब पैसा मोह माया है, पैसा ही सब कुछ नहीं होता है दुनिया में। ये आपको बोलने का हक नहीं है अगर आपने वेल्थ नहीं बनाई है। ये उस आदमी को बोलने का हक है जिसने वेल्थ बना ली, अगर वो बोलता है, राइट। और जो चीज़ मैंने नहीं की वो मैं बोल रहा हूँ, मतलब मैं अपने आप को कवर कर रहा हूँ, अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, अपनी नाकामी को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, राइट। तो मुझे क्या करना है, ये सारी चीज़ों पे काम करना है। और एक और चीज़ आती है जो लोग बोलते हैं कि मेरे बिजनेस को बिल्ड करने के लिए मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए। मानते हैं हम लोग ऑलरेडी हम खड्डे में घुसे हुए हैं, उसमें और पैसा डालेंगे तुम्हें नहीं लगता हम और गड्ढे में घुस जाएंगे? तो पैसा is not a solution, solution is lack of knowledge. और वो नॉलेज आपको लेना पड़ेगी। आपके बिजनेस मॉडल में झोल है, बिजनेस मॉडल में आपको चेंज करना पड़ेगा, टारगेट्स को चेंज नहीं करना पड़ेगा। सपोज आपके पास जो गाड़ी है, आप जो व्हीकल चला रहे हो और वो व्हीकल ऑटो है, ऑटो रिक्शा आपने लिया मुंबई से, और आप बोलते हो मुंबई से मेरे को जाना है लद्दाख जाना है, कहाँ तक खींचेगा वो? बीच में कहीं पे दम तोड़ देगा, अटक जाएगा। आप बोलोगे चलो ठीक है ये गुजरात में बीच में एडजस्ट कर लेते हैं, लद्दाख इतना नहीं है चलो वहाँ पे वहाँ तक कर लेते हैं। एडजस्टमेंट करते हो टारगेट के बाद एक करोड़ बहुत हो गया, एक करोड़ नहीं करते हैं, एटलीस्ट एक काम करते हैं स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, इस बार पचास ले लेते हैं, पचास लाख का टारगेट लेते हैं। एक काम करते हैं पचास भी ठीक है, पहले ज़्यादा है अपन पच्चीस करते हैं, पहले धीरे धीरे बढ़ेंगे। ऐसे एडजस्टमेंट करते हो तो वो जो ऑटो जो है ना वो आपका बिजनेस मॉडल है, वो मॉडल सही नहीं है। उसकी जगह पे कोई बढ़िया सी गाड़ी लेकर आओगे, वो सर्राटे एकदम ज़बरदस्त दौड़ना शुरू करेगी रोड पकड़ के, और आप अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच जाओगे। और वो डेस्टिनेशन आपका बिजनेस मॉडल में झोल है।
राइट। बी टू बी होना चाहिए, बी टू सी एच होना चाहिए, राइट। कौन से मॉडल में काम कर रहा हूं मैं, बी टू सी होना चाहिए मेरा, उस मॉडल पे मुझे देखना है। और जब सी आप मॉडल चेंज करते हो, जुप से आपका बिजनेस यहां से यहां चला जाता है, राइट। तो आपको इन चीज़ों पे काम करना है जो मैंने बताया। आई थिंक फर्स्ट वीडियो आपने देखा होगा, उसमें काफ़ी सारे पॉइंट मिले होंगे आपको, कौन कौन सी चीज़ें जिसकी वजह से हम फेल हुए, और यहाँ पे मैंने राइट्स बताया, और ये राइट्स आपका अधिकार है, आपको मिलना चाहिए, और इन चीज़ों पे आपको काम करना है। थैंक यू. पार्ट थ्री में मिलेंगे और डिटेल में हम जानेंगे। Thank you very much.